Hi everyone and welcome to current affairs funder. आज हम दिखेंगे practice mock के कुछ questions चोकी है आपका SPIPO and clerk का जो आपका pre का exam होने वाला है उसके लिए. तो आज हम दो questions आपके cover करेंगे जिसमें से एक होगा आपका unknown person का arrangement, ठीक है? क्योंकि ज्यादा तर आपका ये पूछा ही जाता है और एक हमारा sitting arrangement होगा circle में. एक-दो miscellaneous questions को देखेंगे और एक-दो questions को मैं as a homework आपको दूँगी, जैसे की देती हूँ. And ऐसे ही similar type के question की practice के लिए, आप लोग practice mock की जो site है, उसे visit कर सकते हैं, साथ ही इनकी जो test series है, उसको buy कर सकते हैं, उसको follow कर सकते हैं. सबसे पहले पूरा question रखा गया है, सो आप लोग please खुद इस question को पहले attempt करिए. देखो, यहाँ पर यह कह रहे हैं, certain number of persons is sitting in a row facing north. आपके certain number of persons हैं, जो कि आपके row में बैटे हैं, north की और face कर रहे हैं. At most, there are 9 persons in the row. जादा से जादा आपके 9 persons row में होंगे. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, okay? यह number के person जो हैं, वो row में बैट सकते हैं. लेकिन यहीं पर अगर given होता आपका कुछ इस तरीके से, कि less than, okay? आपका given होता less than 9 person in the row, तो अगर less than 9 person होता तो आप 9 नहीं करते, 8, 7, 6, 5, यह person आपके बैठे होते, okay? And at least given होता है, तो वैसे आपका at least कभी भी नहीं आएगा, कभी भी आपका at least नहीं आएगा. अगर mains की कोछन की बात करें, तो हाँ mains में शयाद वो दे सकते हैं, तो at least कम से कम आपके 9 बैठेंगे, 9 से जादा बैठेंगे, आपका 9, 10, 11, 12, इस तरीके से बैठेंगे, okay? वैसे at least कभी नहीं आता, क्योंकि कोछन को बंद करना होता है उन्हें, ठीक है? यह एक ऐसा statement होता है, जिसका use यह लोग कैसे करते हैं, कोछन को complete करने के लिए करते हैं, right? उसको बढ़ाने के लिए नहीं करते हैं, देखते हैं यहां पर, आगे इन्होंने यह भी कहा है, कि no seat is vacant, कोई भी seat यहां पर vacant नहीं है, एक्जाम में आपको यह line देखने को जरूर मिलेगी, कि कोई भी seat vacant नहीं है, और अगर नहीं देखने को मिलती है, तो अगर यह line देखने को नहीं मिलती है, तब भी आप यहीं मान के चलेंगी, कि कोई भी seat यहां पर vacant नहीं है, क्योंकि अगर vacant होगी तो वो mention करेगा, ठीक, यहां से हमनों question को next slide से देखते हैं, okay, given है, there are two person between R and S, अब आप statement पे ध्यान देंगे, और उनके जो words से उसे बहुत ध्यान देंगे, यहां पे persons की बात कही गई है, R, और S के बीच में आपके दो person बैठेंगे, ठीक, अब दूसरी बात, यहां पे अगर person की बात कही गई है, तो इसका मतलब यह नहीं होगा, कि यहां पे आपके known person ही आएंगे, यह vacant आपका seat वाला नहीं है, ठीक, तो इसमें आपका जब यह ऐसा कहा जाए कि दो person बैठेंगे या दो seat है, तो एक ही बात हो जाएगी, क्योंकि vacant नहीं है, vacant में हम यह ध्यान रगते हैं, ठीक, तो मैंने ऐसा इसलिए बोला कि अगर आपके मन में confusion हो, इस person और इस seat वाले statement को लेके तो वह आपका दूर हो जाए, ठीक है, vacant जब होता है तब हम लोग इन चीजों पर ध्यान देते हैं, otherwise जब unknown person की बात होती तब हमें ऐसा कोई ध्यान देने की जुरुवत नहीं होती, सिर्फ हम उनके name नहीं जानते हैं, तो कुछ नहीं करना है, आप normal सा इसको लिखेंगे, कि R और S के बीच में आपके दो person बैठेंगे, फिर उसके अलावा आगे कह रहे हैं, T sits two place away from R, T जो है वो two place away है R से, देखो, two place away लिखा हुआ है, far लिखा हुआ है, तो इसका मतब यह होता है, कि जितना आपका number लिखा है उससे एक minus, यानि कि अगर two place away, यानि कि second side में बैठा है, ठीक है second to the left होगा, या फिर second to the right होगा, तो second to the left, second to the right होगा, तो कितने का gap होगा इनके बीच में? एक का gap होगा, क्योंकि लेफ्ट पे यहां पर कोई भी person नहीं आएगा, इसका मतलब आपका Q कैसे बैठेगा, सबसे left corner है बैठेगा, क्योंकि यहां पर ऐसा तो कुछ कहां नहीं गिया है, कि आपका कोई भी seat vacant होगी, अगर यहां पर vacant होती तो हम मान सकते थे, कि यहां पर आपका seat है, लेकिन Q जो है वह आपका second to the left आएगा, मतलब left से second number पर आएगा, ठीक है? And इसके अलावा यहां पर आगे कह रहे हैं, कि there are at least three person between Q and R, Q और R के बीच में at least आपके three person आएगे, तो Q तो एक तो आपका left end पर आएगा, और Q और R के बीच में या तो तीन person होंगे, या तीन से जादा होंगे, ठीक, उसको हम बात में देखेंगे जब अपने points लिख लेंगे तब, उसके बात कह रहे हैं, The number of person to the right of P is more than to the left of R, तो number of person जो है, वो P के right में यह जादा होंगे किस से, जितना R के left में होंगे उन से, ठीक, तो आप किसी भी तरेकर का sign बना सकते हैं, Then P is 6th from the right end, तो P जो है, वो कैसे आएगा? आपका जो right end होगा, उससे 6th होगा, तो जैसे कि 1, 2, 3, 4, 5, 6, P यहाँ पर कहीं पर आएगा, ठीक है? आपका Q है, वो यहाँ पर हो, Q & P एक दुसरे के adjacent to यह भी हो सकता है, क्योंकि 1, 2, 3, 4, 5, 6 & 7, 7 seats आपकी हो रही हैं यहाँ पर, ठीक, इसके अलावाद देखोगे, तो at least 2 persons sit between P & S, P & S के बीच में या तो 2, या फिर 2 से जादा आपके person आएँगे. अब एक बास seat जो है, उसे guess करने की कोशिश करो, ठीक है, P के right में आपके यहाँ पर 5 person आएँगे, because P जो है, वो right-end से 6 number पर होगा, तो total number of person हमें जादा से जादा कितने चाहिए, 9 चाहिए, ठीक, तो यहाँ पर गया हो सकता है, कि Q & P एक दुसरे के adjacent हो, तो Q हो गया left-end, P इसका adjacent हो गया, फिर 1, 2, 3, 4, 5 इस तरीके से person आ गया, okay? तो एक तो यह हो सकता है, दूसरे यहाँ पर gap भी हो सकता है, कि एक का gap हो, और फिर 1, 2, 3, 4 & 5, ठीक, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 यह हो गया, ठीक, दूसरी possibility यह है, तीसरी possibility यह है, कि इनके बीच में आपका 2 का gap हो, और फिर 1, 2, 3, 4, 5, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 & 9, तो यह भी आपकी तीसरी possibility बनेगी, ठीक, अब आप इसे हटा देंगे, यहाँ पर यह हो गया हमारा right-end, यह हो गया left-end, ठीक है, यह right-end, left-end, यह right-end और यह left-end, देखो, कम से कम आपके 2 तो आएंगे ही, तो अगर 2 का gap करके, मैं S को यहां लिखती हूँ, तो S और R के बीच में जो 2 का gap देना है, क्या हम वो दे पाएंगे, हम वो नहीं दे पाएंगे, इसलिए आपका जो S है, वो कहाँ नहीं आएगा, यहां पर नहीं आएगा, तो अगर हम 2 से जादा देते हैं, तो S आपका यहां पर आएगा, और 1 और 2 का gap करके R यहां पर आएगा, लेकिन यहां पर आपको points जो है, वो ध्यान में रखते हुए चलना है सारे, यहां पर क्या कहा गया है, कि Q और R के बीच में 3 यहां पर 3 से जादा का gap आएगा, तो यहां पर देखो कि Q और R के बीच में जो gap है, वो कितना हो रहा है, खाली एक का हो रहा है, इसलिए यह possibility भी यहां पर नहीं रहेगी, अगर आप S को यहां लिखते हो, तो 1 & 2 का gap करके आपका R यहां पर हो जाएगा, तब भी आपका Q और R के बीच में less than 3 का gap है, इसलिए यह वाला diagram यहां से हट जाएगा, अब बात करते हैं इस वाले diagram की, सब 1 & 2 का gap दोगे अगर इसमें आप 1 & 2 का gap दोगे तो आपका S यहां पर آЕगा, लेकिन फिर 1 & 2 का gap करके आप R नहीं दे सकते हैं, इसलिए आपका S यहां नहीं आएगा, तो 1 & 2 का gap करके आपका R यहां पर आजाएगा, लेकिन आपका less than 3 का gap रहेगा, तो आप क्या करेंगे S को यहां नहीं लिखेंगे S को आप कहां लिखेंगे यहां पे लिखेंगे और 1 और 2 का gap करके आप R को यहां पे देंगे तो यहां पे कहा गयते है कि at least 3 person का gap होना चाहिए तो at least 3 person का gap तो आपको यहां पे मिल दा है ठीक, आपका 1, 2, 3, 3 का gap मिल दा है, तो ये तो फिर हमारा इस possibility में सही हो रहा है, इस पर आजाते हैं, तो इस पर अगर आप देखोगे, तो अगर आपका S जो है, वो 2 का gap करके यहां आता है, तो आप R फिक्स नहीं कर सकते हैं, इसलिए आप कहां रखेंगे, S को यहां रखे है, लिकिन इसमें एक possibility और बन सकती है, Q, 1, 2, P, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, तो यह हो जाएगा 9, 1, 2, 3, 4, 5, तो S आपका यहां पर आके, 1 और 2 R आपका यहां पर आसकता है, ठीक, तो यह भी आपके एक possibility बन सकती है, तो इसे आप हटा दोगे, अब given है R और T के बीच में एक का gap आएगा, तो इस condition के according T यहां पे, इस condition के according आपका जो T है वो यहां भ परसन आएंगे, वो जादा हैं, जितना R के लेफ्ट में आएंगे उससे, तो अगर आप यह देखोगे, तो T की राइट में यहां पे खाली 1 person है, और R की लेफ्ट में कितने है, 1, 2, 3, 4, 4 पर सन R की लेफ्ट में हो रहे हैं, और T की राइट में खाली 1 हो रहा है, तो यह उल्टा हो रहा है, जबकि हमको कैसे चाहिए, T की राइट में ज्यादा चाहिए, इसलिए यह वाला कट हो जाएगा, इसमें अगर आप देखोगे, तो इसमें भी आपका एक परसन राइट में बैठा है, और इसकी लेफ्ट में 1,2,3,4,5,5 बैठा है, इसलिए यह भी कट हो जाएगा, अब इसमें हम लोग T को कहां फिक्स करें, मानलोगा, T को यहां फिक्स करती हो, तो इसकी राइट में 1,2,3,4 हो जा रहे हैं, इसलिए आपका T जो है, वो यहां न आपके T कहां पर आएगा, आपका R और T एक का गाप करके P की लेफ्ट में आएगा, अब आप देखोगे T की राइट में कितने परसन है, 1,2,3,4,5,6,6 परसन है T की राइट में, जो की greater than है किस से, 1,2,3,4,4 से greater than है, 4 क्या है आपका R की लेफ्ट में बैठने वाले परसन तो अब ही आपका statement जो है, वो complete हो जाएगा, इस condition को हम यहाँ पर complete कर देंगी, ठीक है, तो इस तरीके के यह question बनना था, देखो छोटा सा question था, लेकिन अच्छा question था, तो इसी type के question आपके P.O. में देखने को मिलेंगे, तो इस type के questions की आप practice करिए, पहला question यहाँ पर given है, who among the following sits to the immediate left of R, R की immediate left में कौन है, so यहाँ पर P बैठा है, so option number B होगा correct answer, then how many person are sitting in the arrangement, कितने person in arrangement में बैठे हैं, तो 9 person बैठे हैं बैठे हैं, so option number C होगा, known होता, तो हम लोग यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 5 पर टिक लगाते हैं, okay, then how many person are sitting to the left of S, S की left में कितने person है, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, 7 person है, so option number B होगा correct answer, then who sits exactly in the middle of the arrangement, arrangement के exactly बीच में कौन बैठा है, total 9 है, यानि कि 5 बीच में होगा, तो यहाँ पर exactly बीच में कौन है, R है, so option number B होगा यहाँ पर correct answer, okay, okay, next question पर आजाते हैं, खुद से attempt करिए एक बार, दिको यहाँ पर कह रहे हैं, 6 person, ध्यान रखिएगा पेपर में, जल्दीवाजी में, कभी-कभी आप लोग पढ़ते नहीं हैं कि total number of person कितने हैं, और अपने डाइग्राम जब का हाथ से होता है, 8 person पर उसे बना कर बैठ जाते हैं, और फिर तो वो गड़वड़ी हो जाता है, ठीक, तो थोड़ा सा माइन को खोल के, और 3 person जो हैं, वो कैसे देखेंगे, inside देखेंगे, और 3 जो हैं, वो कैसे देखेंगे, outside देखेंगे, not more than 2 adjacent person face in the same direction, 2 से ज़्याद आपका same direction वाले नहीं आएंगे, यानि कि 2 inside face करेंगे, तो 3 जो बैठेगा लगतार, वो outside face करेगा, ठीक, इस point को आप ध्यान में रखेंगे, य जितने मैंने इस parent से बात करी है, उनसे questions डम नहीं बनते हैं, तो अगर मैं पूछती हूँ कि आप उसे क्यों नहीं हुआ, तो बाद में उन्हें इस गलती का realize होता है, या फिर ऐसा भी होता है, कि कई बार उपना time waste कर देते हैं, लेकिन बाद में उनसे question बन जाता है, तो व आपको यहाँ पर यह बार बार याद दिलाती हूँ, अब देखो, यहाँ पर 6 person है, Q sits second to the left of P, such that both face in same direction, तो Q जो है, वो second to the left है P के, तो बना लेते हैं इसको, Q जो है, वो second to the left है P के, तो यहाँ पर आपका एक का gap होगा, एक बार में P को हम inside दिखा देंगे और एक बार मे हम P को outside दिखा देंगे, ठीक है, तो second to the left है न, तो इसमें हम inside दिखा देते हैं, और इसमें हम outside दिखा के Q को यहाँ कर देते हैं, ठीक, और दोनों same direction देखेंगे, तो दोनों को हम लोग same direction उनके-उनके diagram के according दे देते हैं, R sits immediate left of S, but not adjacent to P, R जो है, वो immediate left है कि इसके S के, ले लिकिन आपका P के adjacent नहीं होगा, तो R और P जो है, वो adjacent नहीं होगे, then T is adjacent to Q, T जो है, वो adjacent है Q के and face in the same direction as P, और same direction देखेगा P के, अब देखो, यहाँ पर easy सी बात है, कि जब आपका T जो है, वो adjacent है Q के, और same direction में देख रहा है P के, तो यानि कि P और Q जो दोनों inside देख रह था कि आपका जो 3, sorry, जो 2 person है, 2 से जादा आपका same person होंगे, 2 से जादा जो भी same face कर रहे होंगे, वो साथ साथ नहीं बैठेंगे, इसलिए हम लोग P और Q के बीच में T को नहीं बठा लेंगे, because यहाँ पर P, T और Q तीनों same direction देखेंगे, इसलिए हम लोग T को कहां बठा ल यानि कि अब जितने आएंगे, सब आउटसाइड वाले आएंगे, इसमें आपका सारे आउटसाइड हो चुके हैं, तो अब यह जितने आएंगे, आपका यहाँ पर inside वाले आएंगे, ठीक, then, यहाँ पर जो आपका यह कहा गया है, कि S के immediate left में आ रहाएगा, वैसे एक बा जिससे आपको यह पता चले कि इस परसन का face जो है, वो center की तरफ है, या फिर नहीं है, क्योंकि वो एक point होता है, जो कि आपकी possibility को cut करता है, जैसे कि यहाँ पर यह कहा गया, you does not face away from the center, you जो है, वो बाहर की और नहीं देखेगा, तो अगर आप यहाँ पर देखोगे, कि ती line-wise आये, तो आप line-wise ही पड़े, उसको crack करने की कोशिश करो, S की immediate left में R आएगा, so S यहाँ पर आजाएगा, R आपका यहाँ पर आजाएगा, okay, and जो आपका U बचेगा, वो यहाँ पर आजाएगा, तिक, complete होगया question, who among the following sits second to the right of P, P के second to the right में कौन है, so P कैसे face कर रहा है, बाहर की ओर, तो 1 and 2, कौन है यहाँ यहाँ पर, R, so option number D होगा, correct answer, then who among the following face in the same direction as U, यहाँ पर ऐसा कौन सा person है, जो कि U के जैसा face कर रहा है, तो U कैसे face कर रहा है, U आपका inside face कर रहा था, तो inside वाले ही person होने चाहिए, जिसमें से एक S है और एक R है, तो R और S में से कोई भी एक आपका यहाँ पर given होगा, तो R given है, so option number B होगा, correct answer, एक दो question miscellaneous को देख लेते हैं, तो E यहाँ पर है, P यहाँ पर है, दोनों को connect कर रहा है J, so E is greater than J, और J जो है वो greater than है, P से तो आपका first follow होगा, U is greater than N, so U is greater than N के लिए आप देखोगे, N यहाँ पर है, U यहाँ पर है, और वैसे तो J यहाँ पर given है, फिर J से हमें R पर जाना होगा, फिर R से N पर, तो ठीक है, U is greater than J, ठीक, उसके बाद J is greater than R, R is equal to S, और S is greater than N, तो आपका, basically आप बोल सकते हो कि U जो है, वो greater than है N से, P is greater than equal to R, P जो है कि वो greater than है, equal to R, इसे आप ऐसी cut कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे, P जो है, starting में smaller दिखा दिया गया, तो यह तो होई नहीं सकता, is coded as 786, then what is the code of first right, तो यहाँ पर आप देखोगे कि, या तो आपको first and right तोनों का code अलग से मिल जाए, या फिर आपको thing मिल जाए, तो क्या thing मिल जाए है आपको कहीं भी, thing कहीं नहीं मिल जाए, तो first and right मिल जाए, तो first and right में से आपको right मिल दा है, लेकिन first नहीं मिल दा है, तो आपको जो code है, वो कहां first जाएगा, thing और first में first जाएगा, तो answer क्या होगा यहाँ पे, या तो इधर और करके कुछ given होना चाहिए थे, लेकिन given नहीं है, तो answer आपका यहाँ पे होगा, c and d. चलिए, इसका answer आप लोग मुझे comment section में दीजे, और एक transparent है, अंकित वर्मा, यह हमेशा, जो जितने भी questions मैं देती हूँ, उन सभी को attempt करते हैं, और उन सभी के answer जो है, वो comment section में लिखते हैं, तो आपका answer जब ठीक हुआ करेगा, तो मैं आपके answer को like कर दिया करूँगी, वि में pin कर देंगे, okay, so channel को subscribe कर लीजे, ताकि आपको regular notification मिलते रहें, और SBI clerk तक आपके daily lecture पढ़ेंगे, तो एक भी दिन आप channel को miss ना करें, आपके सारे lectures पढ़ेंगे, notification आए या नाए, आप आके visit जरूर करें, thanks for watching this video, have a nice day.